बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम सिक्स क्लास। आज हम एक्सरसाइज 4.4 का क्वेश्चन नंबर वन करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन में हमने इसमें हमने डिवीज़न के बारे में ठीक है करना है। अभी तक हमने प्लस माइनस करना भी सीख लिया, उसके अलावा मल्टीप्लाई करना भी। अब हमने किसके बारे में पढ़ना है, डिवीज़न के बारे में। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है minus forty two divided by minus seven. तो अब हम क्या करेंगे, ये हमारे पास सेम साइन है, माइनस माइनस हमारे पास क्या आंसर आता है, प्लस। तो हम यहाँ सबसे पहले क्या डाल देंगे, प्लस, ठीक है, और forty two divided by seven as it is आ जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, प्लस, ये इक्वल का साइन आपका सही होना चाहिए, forty two divided by seven. तो जब हम अब इसको डिवाइड करेंगे क्या आएगा, सेवन वन ज़ार सेवन, सेवन सिक्स ज़ार फोर्टी टू। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, प्लस सिक्स, ये हमारा आंसर आया। जब हमारे पास अब सेम जैसे माइनस माइनस प्लस होता है तो हमारे पास प्लस साइन आया। अगर इसी तरीके से हमारे पास दोनों वैल्यूज़ प्लस की होंगी तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, प्लस आएगा। और अगर एक माइनस की और एक प्लस की होगी तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, माइनस आएगा। अगर पहली प्लस की और दूसरी माइनस की होगी तब भी माइनस आएगा, ठीक है। ये साइन आएंगे, उसके बाद सिंपल हमने डिवाइड करना है। एक क्वेश्चन इसका और कर लेते हैं, इसका लास्ट पार्ट कर लेते हैं, minus one fifty five divided by plus thirty one. अब हमारे पास ये अनलाइक का है, मतलब डिफरेंट साइन है, प्लस माइनस माइनस, तो यहाँ हमारे पास क्या आ जाएगा, माइनस। अब हम क्या करते हैं, mine one fifty five divided by thirty one equal minus one fifty five divided by thirty one. इसको डिवाइड करेंगे तो हमारे पास थर्टी वन वन ज़ार और ये फाइव पे डिवाइड हो गया, ठीक है। तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, माइनस फाइव। ये इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर वन के जितने भी पार्ट हैं वो सारे के सारे हमारे इसी तरीके से हो जाएंगे। अब हम क्वेश्चन नंबर टू की तरफ आते हैं, उसमें हमने क्या करना है, फिल इन दी बॉक्सेस। दोबारा हमने क्या करना है, फिल करना है बॉक्सेस को। क्वेश्चन नंबर टू, अब उसका जो फर्स्ट पार्ट है वो है ट्वेल्व बाई थ्री। इसको तो हम सिंपल डिवाइड करेंगे, थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व, हमारे पास यहाँ क्या आ जाएगा, बॉक्स में फोर आ जाएगा। लेकिन जब हमारे पास इस तरह की सिचुएशन होगी कि हमारे पास डिनोमिनेटर नहीं दिया होगा तो हम इसे कैसे फाइंड करेंगे, हम क्या करेंगे, माइनस सिक्सटीन और ये वाला माइनस टू हम इसको यहाँ लिखेंगे। तो हमारे पास क्या आएगा, टू वन ज़ार टू, टू एट ज़ार सिक्सटीन, सेम साइन थे तो प्लस प्लस ही आएगा। हमारे पास क्या आया, एट, तो हमारे पास यहाँ एट आ जाएगा। जब हमने डिनोमिनेटर फाइंड करना है। जब नोमिनेटर फाइंड करना है तो इसका एक अलग मेथड है, वो क्या करते हैं, जो भी चीज़ हमारे पास है नाइन, उसको हमने मल्टीप्लाई कर देना है एट के साथ, तो हमारे पास माइनस एट के साथ ठीक है? तो हमारे पास क्या आंसर आएगा? नाइन एट ज़ार सेवेंटी टू और साथ में क्या आएगा? माइनस आएगा। तो यहाँ माइनस सेवेंटी टू। इसी तरीके से हमारा क्वेश्चन नंबर टू के सारे बॉक्सेस फिल हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री में हमने क्या करना है? Find the quotient of the following, हमने इनके फाइंड करने हैं, ठीक है, क्वोशेंट्स। अब हम क्या करेंगे, इसको इससे डिवाइड करेंगे तो हमारे पास सेम साइन है, यहाँ ये भी प्लस है और ये भी प्लस है, तो हमारे पास क्या आएगा? प्लस ही आएगा वापस, इक्वल का साइन, और two fifty two divided by eighteen, ठीक है। अब हमने इन्हें डिवाइड करना है। डिवाइड कैसे करेंगे, यहाँ साइड पे थोड़ा सा कर लेते हैं, two fifty two divided by eighteen, तो क्या आएगा? एटीन वन ज़ार एटीन, फिफ्टीन, यहाँ फाइव में से एट नहीं जाएगा, फिफ्टीन, फिफ्टीन में से एट के सेवन, और यहाँ से क्या आ जाएगा? टू। अब एटीन का टेबल पढ़ेंगे हम कहाँ तक के हमारे पास सेवेंटी टू आए, तो एटीन फोर ज़ार सेवेंटी टू हो जाएगा, ठीक है। हमारे पास आंसर क्या है? फोर्टीन। ये वाला साइन आएगा और साथ में क्या आ जाएगा? फोर्टीन। अब हम इसका नेक्स्ट कोई पार्ट करते हैं, फाइव पार्ट कर लेते हैं। इसका क्या है? Minus ninety nine divided by plus eleven. अब देखें ये ऑपोजिट साइन है ना, सेम साइन नहीं है, ऑपोजिट है, तो हमारे पास क्या आएगा? माइनस ही आएगा, और नाइन्टी नाइन डिवाइडेड बाय इलेवन। अब अलेवन के टेबल हम पढ़ेंगे, अलेवन वन ज़ार अलेवन, अलेवन नाइन ज़ार नाइन्टी नाइन, तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा? माइनस नाइन। इसी तरीके से आपकी एक्सरसाइज फोर पॉइंट फाइव कंप्लीट हो जाती है। इंशाल्लाह आपको समझ आ गई होगी। Thank you, अल्लाह हाफ़िज़।